हेलो फ्रेंड्स, VB Garden में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज मैं शेयर करूंगी आपसे इस वीडियो में एक बहुत ही खूबसूरत सा Summer flowering plant जो बहुत ही लो मेंटेनेंस है, उतना ही खूबसूरत है अपने पत्तों और अपने फूलों के लिए। क्या उसका नेम है, क्या प्राइस है, कैसे उसकी केयर करनी है, कैसे उसको अपने गार्डन में ऐड करना है, वो सभी इस बातें आपसे इस वीडियो में मैं शेयर करूंगी। तो आइए देखते हैं कौन सा है इतना खूबसूरत सा प्लांट। तो देखिए, ये है Cockscomb या मुर्गा कलगी बोलते हैं और ये एक बहुत ही खूबसूरत सा Summer flowering plant है। तो इसको आप इस समय अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं। ये देसी टाइप है, इसमें हाइब्रिड टाइप भी आती है जिसको सिलोसिया बोलते हैं, मगर ये देसी वाली जो टाइप है एक बहुत ही खूबसूरत सा प्लांट होता है। इस समय आप इसके सीड लगा सकते हैं। इसके सीड आपको सीड शॉप पे, ऑनलाइन या नर्सरी पर इस तरीके के प्लांट भी मिल जाएंगे। मैंने देखिए ये प्लांट अपने गार्डन में कहीं किसी के घर से लेके पाँच छः साल पहले लगाया था। तो अभी ये हर साल मेरे गार्डन में ये उगाता है क्योंकि इस पर सीड बहुत सारे बनते हैं। पहले तो जब इसको हम सीड से ग्रो करते हैं तो दो तीन महीने इसके जो Colourful लीव्स होते हैं हमारे गार्डन में बहुत ही खूबसूरती ऐड करते हैं। तो देखिए मैं अब इसके छोटे प्लांट दिखा रही हूँ जो मेरे गार्डन में बहुत सारे इस समय उगे हुए हैं, क्योंकि पिछले साल भी मेरे पास ये प्लांट था और मैंने जहाँ जहाँ इसके सीड डाले, कुछ कलेक्ट करके रखे थे, कुछ गमलों में ही डाल दिए थे। तो जहाँ जहाँ भी डाले हैं अभी इसके प्लांट उगना शुरू हो गए हैं। तो इस समय आप इसको सीड से ग्रो कर सकते हैं और बहुत ही खूबसूरत सा ये प्लांट है। तो देखिए जब ये थोड़ा सा बड़ा होता है तो इसके पत्तों में इस तरीके से जो कलर आता है। इस तरीके के मेरे गार्डन में बहुत सारे प्लांट हैं। और देखिए ये मैं इसके सीड दिखा रही हूँ आपको। इसके जो सीड हैं जैसे बिंका के सीड होते हैं सदाबहार के, उससे थोड़े से छोटे हैं और बहुत ही शाइन करने वाले इसके सीड होते हैं। तो मैंने देखिए बहुत सारे सीड कलेक्ट करके भी रखे थे, कुछ पहले ही गमलों में डाल दिए थे। तो जहाँ जहाँ डाले हैं अभी उग रहे हैं प्लांट। तो देखिए इस तरीके से सीड आप कहीं से भी ले सकते हैं, सीड शॉप से या नर्सरी से या ऑनलाइन कहीं से भी आपको मिल जाएंगे Cockscomb के सीड, मुर्गा कलगी जिसको बोलते हैं। तो इस तरीके से आप मिट्टी में डाल दीजिए तो कुछ दिनों में ही आपको इस तरीके के छोटे छोटे बहुत सारे इसके जो प्लांट है वो मिल जाएंगे। तो जैसे ही तो ये थोड़े बड़े हो जाएं तो आप इनको थोड़े से बड़े गमले में लगाइए, क्योंकि इसकी रूट्स बहुत ज़्यादा फैलती हैं। तो आप इसको आठ या दस इंच के गमले में एक प्लांट लगाइए तो फिर ये बहुत ही अच्छे से जो है ग्रो करता है और बहुत ही खूबसूरती हमारे गार्डन में ऐड करता है। तो जैसे ही ये प्लांट थोड़ा सा बड़ा होता है तो फिर देखिए इतना ही खूबसूरत कलर इसके पत्तों में आता है। तो देखिए मैंने अपना ये प्लांट देखिए इसको लगाया हुआ है बारह इंच के गमले में। तो आप एक प्लांट जब इसका लगाना है तो आप आठ इंच के गमले में, दस इंच के गमले में, जब बारह इंच के गमले में इसका एक प्लांट लगाएंगे तो उसकी जो ग्रोथ है वो बहुत ही अच्छी होती है। उसकी रूट्स को फैलने के लिए अच्छी जो है जगह मिलती है, तो उसकी ग्रोथ बहुत ही अच्छी होती है। फिर अच्छे से उसमें वो फूल भी आते हैं। तो इस तरीके के गमले में आप इसको लगा सकते हैं। तो अभी बात करूँ इसकी मिट्टी की, तो मिट्टी ये नॉर्मल मिट्टी में भी अच्छे से चल जाता है, मगर आप जब गमले में लगाते हैं प्लांट तो उसके लिए जितनी अच्छी मिट्टी बनाएंगे तो प्लांट जो है उतने अच्छे से ही ग्रो करता है। तो इसके लिए वेल ड्रेन मिट्टी बनाइए जिसमें इसकी जो रूट्स हैं वो अच्छे से फैल सकें। उसके लिए आप जो है फिफ्टी जो फोर्टी परसेंट जो है गार्डन सॉइल लीजिए, उसमें ट्वेंटी परसेंट जो है रेत लीजिए या थर्टी परसेंट रेत लीजिए, या फिर जो ट्वेंटी थर्टी परसेंट ही आप जो खाद ले सकते हैं, जिसमें जो है गोबर खाद भी ले सकते हैं, वर्मी कंपोस्ट भी ले सकते हैं, या किचन वेस्ट से बनी हुई जो खाद है वो भी ले सकते हैं। तो उससे जो है हमारी जो मिट्टी है वेल ड्रेन बनेगी, पोरस बनेगी, अच्छी खाद वाली भी बनेगी, तो उसमें जो हमारा प्लांट है बहुत ही अच्छे से ग्रो करेगा। तो इस तरीके की मिट्टी में देखिए मैंने भी अपने प्लांट लगाए हुए हैं, तो बहुत ही अच्छे से ये ग्रो कर रहे हैं। मेरे पास तो इसके अभी बहुत सारे प्लांट हैं, छोटे छोटे भी हैं, कुछ बड़े भी हैं जो पहले ग्रो हो गए हैं। तो इस समय आप इसको सीड से ग्रो कीजिए, चाहे नर्सरी से लाइए, बहुत ही खूबसूरत सा प्लांट है। सिर्फ आपने एक बार ही इसको लाना होता है तो फिर ये हमेशा के लिए आपके गार्डन में बन जाएगा, क्योंकि जब इस पर ये बड़ा होता है तब इस पर फूल खिलते हैं। तो जब फूल इसके सूख जाते हैं, उसके बीच इसके बहुत सारे बीज होते हैं, जहाँ जहाँ गिरेंगे, जहाँ आप कलेक्ट करके रखेंगे, तो नेक्स्ट सीजन आप इसके बहुत सारे जो प्लांट है वो उगा सकते हैं। तो अभी बात करूँ इसकी सनलाइट की कि Cockscomb को आप कितनी सनलाइट दे सकते हैं, तो इसको आप जो है चार पाँच घंटे की धूप में रख सकते हैं, अच्छे से चलेगा। और जो है इसको कम धूप में नहीं रखना है, जितने अच्छे से इसको चार पाँच घंटे की धूप मिलेगी, पूरे दिन की धूप में रखने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ आप चार पाँच घंटे की धूप में इसको रखेंगे तो ये अच्छे से ग्रो करेगा। तो उसके बाद मैं बात करूँ इसकी पानी की रिक्वायरमेंट की। पानी तो गर्मी के दिनों में इसको डेली चाहिए होता है, जैसे आगे जुलाई में बरसात आएगी तो फिर तो देख के ही देना है कि गमले में ऑलरेडी ही पानी है तो फिर नहीं देना है। मगर इसके गमले की जो मिट्टी है वो सूखी नहीं होनी चाहिए, जैसे मैं दिखा रही हूँ अपने गमले की मिट्टी, इसमें हमेशा मॉइस्चर बना रहना चाहिए, क्योंकि इसकी जो रूट्स होती हैं पूरे गमले में फैली रहती हैं, तो पानी की कमी होगी तो ये प्लांट जो है मुरझा जाता है। तो गर्मी के दिनों आप इसको डेली पानी दीजिए। अगर बरसात का सीज़न आएगा तो फिर जो है बरसात के सीज़न में ज़्यादा पानी देने की ज़रूरत नहीं होती है, मगर जो जब धूप हो तब इसको आप डेली पानी दीजिए, फिर ये अच्छा रहेगा, फिर मुरझाएगा भी नहीं। तो अभी बात करूँ फर्टिलाइज़र की कि इसको अच्छी ग्रोथ के लिए या इसकी अच्छी फ्लावरिंग के लिए आपका कौन सा फर्टिलाइज़र दे सकते हैं। तो मैं तो वैसे कोई ज़्यादा इसको फर्टिलाइज़र नहीं देती हूँ, जब इसको छोटे प्लांट को बड़े गमले में शिफ्ट करती हूँ तो तभी मैं इसको जो है एक बार फर्टिलाइज़र दे देती हूँ। जैसे जो भी मेरे पास होता है, चाहे काउडंग कंपोज हो, चाहे वर्मी कंपोज हो, या थोड़ा सा डीएपी डाल लिया, तो उसी में ये प्लांट जो है अच्छे से ग्रोथ करेगा, इसकी रूट्स अच्छे से फैलेंगी। और उसी में जो है जब थोड़ा सा मौसम जो है गर्मी से ठंड के वाली साइड जाता है अगस्त सितंबर में, तो फिर ये प्लांट जो है इस तरीके से फ्लावरिंग करता है। तो इसको कोई बहुत ज़्यादा फर्टिलाइज़र की ज़रूरत नहीं होती है। जब आप इसको रिपो रिपोर्ट करें नए गमले में छोटे प्लांट को, तो तभी आप इसको अच्छे से फर्टिलाइज़र दे दीजिए। उसके अलावा कोई इसको बार बार फर्टिलाइज़र देने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। अगर आप इसको कुछ देना ही चाहते हैं, क्या अगर आपका प्लांट जो है अच्छे से ग्रोथ नहीं कर पा रहा है, तो आप इसको वर्मी कंपोस्ट जो है महीने महीने एक मुट्ठी इसके गमले में डाल सकते हैं। इसके अलावा कोई इसको बार बार फर्टिलाइज़र देने की मेरे हिसाब से तो ज़रूरत नहीं होती है। तो उसी कम फर्टिलाइज़र में भी ये प्लांट जो है अच्छे से ग्रोथ करता है, अच्छे से फ्लावरिंग करता है। और देखिए जैसे ही गर्मी का जो है एंड होता है और सर्दी का मौसम आने लगता है। और फिर ये सितंबर या अक्टूबर में इस तरीके से इसकी जो फ्लावरिंग है वो शुरू हो जाती है और इस तरीके के इसके जो फूल हैं वो खिलना शुरू हो जाते हैं। ये देखिए, इसके जो फूल होते हैं वो जो मैं दिखा रही हूँ आपको, इस तरीके से इसमें फ्लावरिंग होती है। इसका जो फूल है जो एक बार खिल जाता है तो महीना, दो महीने प्लांट पे ही बना रहता है। जब तक प्लांट मुरझा नहीं जाता तब तक वो फूल इसके प्लांट पे बना ही रहता है। इसका जो फूल का टच होता है, जैसे वेलवेट का कपड़ा होता है, इस तरीके का दिखता है इसका फूल। बहुत ही खूबसूरत और महीनों प्लांट पे बने रहने वाले इसके फूल होते हैं। तो अभी बात करूँ इसके पेस्ट अटैक की तो पेस्ट अटैक इसमें बहुत ही कम, मैंने तो कभी देखा नहीं है अपने प्लांट पे। अगर आपके प्लांट पे हो तो आप मैनुअली भी हटा सकते हैं, जहाँ कोई भी नीम ऑयल का या आप अच्छे पेस्टिसाइड का स्प्रे कर सकते हैं। तो अभी बात करूँ इसकी कि आप इसके जब इसके सीड कलेक्ट कैसे करने हैं, तो देखिए जो मैं आपको दिखा रही हूँ, ये इसके जो फूल होते हैं इसी के बीच में ही जो बीच वाला हिस्सा होता है, ऊपर वाले से नीचे वाला जो हिस्सा होता है, उसमें इसके छोटे छोटे सीड होते हैं। तो उनको आप कलेक्ट करके रख लीजिए। अगर कलेक्ट नहीं करेंगे तो जिस भी गमले में आपने इसको लगाया होगा उसी में इसके जो सीड हैं वो गिर जाते हैं। तो नेक्स्ट सीज़न वही प्लांट आपको मतलब उसी गमले में ही प्लांट उगे हुए मिल जाएंगे। इतना ये हार्डी रफ टफ प्लांट है। एक बार आप जब आपके गार्डन में आ गया तो फिर ये कहीं नहीं जाएगा, हमेशा आपके गार्डन में रहेगा। जैसे ही इसका सीज़न आएगा फिर से ग्रो होगा और खूबसूरत पत्तों के और अपने खूबसूरत फूलों से आपके गार्डन को महकाएगा। तो फ्रेंड्स इस इस तरीके से आप इस प्लांट को अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं और हमेशा ये आपके गार्डन में बना रहेगा। तो अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगेगा तो इसको लाइक कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो thank you friends video को देखने के लिए। वीडियो आपको कैसा लगा comment करके ज़रूर बताइएगा। और फिर मिलते हैं किसी नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय, हैप्पी गार्डनिंग।